Hello class, good morning my dear students. How are you class first? Students, I hope you will be fine. Today I will teach to you chapter 17. Okay? And today moral is effort never die. E N D end यानी एंड का फुल फॉर्म होता है बच्चों एफर्ट नेवर डाई यानी एंड मीन्स होता है क्या? ख़त्म। लेकिन बच्चों इंड का फुल फॉर्म क्या कहता है? बहुत लोग समझते हैं इंड मतलब होता है ख़त्म, लेकिन इंड का फुल फॉर्म क्या कहता है? एफर्ट नेवर डाई, यानी हमारा एफर्ट कभी नहीं मरता है। ठीक है, यानी हम कोशिश अगर करते रहते हैं तो क्या होता है? क्या वो कोशिश हमारी बेकार जाती है? हमारा एफर्ट बेकार जाता है? नहीं। तो एफर्ट नेवर डाई, हमारा एफर्ट जो है वो कभी नहीं मरता है। ठीक है, means of transport, our chapter is means of transport यानी परिवहन। ठीक है, यानी मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट, परिवहन का मतलब इसमें आपको दिया गया है। ठीक है बच्चों, मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट यानी परिवहन का मतलब, पार्ट्स ऑफ व्हीकल्स यानी व्हीकल्स के पार्ट्स, नॉइज़ एंड स्मोक। ठीक है, नॉइज़ और स्मोक के बारे में दिया गया है। तो चलिए बच्चों हम लोग स्टार्ट करते हैं। Let us start our chapter. Okay, topic given है इसमें means of transport, part of vehicles and noise and smoke. How do you come to school every day? आप स्कूल एवरी डे यानी प्रतिदिन कैसे आते हो? आप प्रतिदिन स्कूल कैसे आते हैं? ठीक है, तो बहुत लोग साइकिल से, बस से, कार से, स्कूटर से, यानी किसी किसी के पेरेंट्स छोड़ देते हैं और हम लोग कोई कोई बच्चे साइकिल से आते हैं, यानी लेकिन आप फर्स्ट क्लास में हो तो आप कैसे आते हो? या तो आपके मम्मी पापा आपको लाते हैं, या तो आप बस से आते हो, ठीक है, या फिर आपका घर बिल्कुल स्कूल के पास हो कि आप पैदल आ जाओ। तो अब देखो बच्चों, every day people have to go from one place to another, यानी प्रतिदिन व्यक्ति एक प्लेस से दूसरे स्थान पर जाता है। ठीक है, कहीं ना कहीं जाता है। We come to school from home, हम स्कूल से घर जाते हैं। ठीक है, पीपल गो टू वर्क, लोग वर्क करने के लिए जाते हैं। Some people go on holidays. How do we go from one place to another? कुछ लोग जो वर्क करते हैं वो वो हॉलीडे पर एक यानी उनको अगर दूसरे जगह पर जाना होता है तो वो हॉलीडे में जाते हैं। ठीक है, अब देखिए, there are different ways in which we travel from one place to another, यानी यहाँ पे डिफरेंट वेज दिए गए हैं जिससे यानी हम लोग ट्रैवल करते हैं एक स्थान पर दूसरे स्थान, एक स्थान से दूसरे स्थान पर। You may come to school in a school bus, जब हम लोग स्कूल, स्कूल बस से जाते हैं, और साइकिल, साइकिल से जाते हैं, और कार और स्कूटर, कार और स्कूटर से जाते हैं। Your parents may go to office in a bus, और हमारे पेरेंट्स ऑफिस जाते हैं बस से, कार से, लोकल ट्रेन से। These are called means of transport, और यही क्या कहलाता है, मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट कहलाता है। यानी हम एक स्थान से दूसरे स्थान पर कहीं ट्रैवल करते हैं तो यही हमारा ट्रैवल करना क्या कहलाता है, क्या कहलाता है बच्चों, यानी जिससे हम ट्रैवल करते हैं तो हमारे ट्रैवल करना क्या कहलाता है, these are called means of transport, यही हमारा मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट कहलाता है। अब देखिए बच्चों मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट, अब देखिए परिवहन मतलब आपको इसमें दिया गया different means of transport are used for travel on land, on water and in air. यानी आपको यहाँ डिफरेंट ट्रांसपोर्ट के बारे में बताया गया है बच्चों, जिनका यूज़ करके हम लोग क्या करते हैं, ट्रैवल करते हैं। जैसे लैंड पर हम लोग, यानी लैंड में ट्रैवल, ठीक है, डिफरेंट तरीके के व्हीकल ट्रैवल करते हैं, वाटर में कुछ ट्रैवल करते हैं, कुछ एयर में ट्रैवल करते हैं। तो जो जहाँ पर ट्रैवल करते हैं these are called vehicle, उन्हें क्या बोलते हैं, वाहन बोलते हैं, व्हीकल बोलते हैं। Some vehicle that we use on land are, कुछ व्हीकल जो लैंड में यूज़ होते हैं जैसे ट्रेन, कार, ऑटो रिक्शा, ब-, ट्रैम, मोटरसाइकिल, बाइस्किल यानी साइकिल। ठीक है बच्चों, अब देखिए long long ago people do, do not have any vehicle, they use to walk from place to place. बहुत लंबे समय की बात है, लोगों के पास ट्रैवल करने के लिए कोई भी व्हीकल नहीं होते थे। लोग एक स्थान पर जाने के लिए, एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने के लिए पैदल चलकर जाते थे। ठीक है बच्चों, लेकिन अब के टाइम में क्या ऐसा है, नहीं है। अब देखिए some vehicle that we use on water are, अब कुछ व्हीकल ऐसे हैं जो वाटर में यूज़ करते हैं, देखिए जो आपको दिख रहे हैं। Some vehicle that we use in the air are, कुछ व्हीकल जो एयर में उड़ते हैं, देखिए एरोप्लेन, हॉट एयर बैलून यानी हिंदी में इसे बोलते हैं पैराशूट और रॉकेट। ठीक है बच्चों, अब देखिए some special vehicle help us in times of need. An ambulance task takes sick people to the hospital. Firefighters use fire engines to Put out fires. If we are in danger we can go to a police van for help. यानी बच्चों हम लोग डिफरेंट टाइप के व्हीकल का यूज़ डिफरेंट डिफरेंट तरीके से करते हैं, जैसे जब हमें उसकी ज़रूरत पड़ती है। अगर बाय the way कोई बीमार हो जाता है तो हमें एंबुलेंस की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। कहीं आग लग जाता है तो हमें किसकी, फायर इंजन की ज़रूरत पड़ती है। तो ये सारे व्हीकल हमें आवश्यकता पड़ने पर हम इनका यूज़ करते हैं, ठीक है। यानी कहीं जब कहीं बहुत बड़ा खतरा हो जाता है तो हम लोग पुलिस के पास कॉल करते हैं, पुलिस की हेल्प लेते हैं। Many people work to help us use these vehicle, यानी बहुत से लोग वर्क करने के लिए डिफरेंट तरीके के वाई जैसे यूज़ करते हैं। जैसे देखिए बच्चों, driver, driver drive bus, driver क्या करता है, बस को ड्राइव करता है। Cars and auto rickshaw, car और ऑटो रिक्शा भी, ठीक है। सेलर्स सेल शिप्स, सेलर्स क्या करते हैं, शिप को, ठीक है। And pilots fly aeroplanes, pilot क्या करते हैं, एरोप्लेन को क्या करते हैं बच्चों, फ्लाई करते हैं। बस कंडक्टर हेल्प ड्राइवर्स, यानी बस कंडक्टर यानी जो होते हैं वो ड्राइवर की क्या करते हैं, हेल्प करते हैं। You have learn about traffic signal in chapter 12। आपने बच्चों ट्रैफिक सिग्नल के बारे में पढ़ा होगा चैप्टर 12 में। Traffic police also help vehicles on the road to follow traffic rules. तो ये लोग क्या करते हैं बच्चों, ट्रैफिक, यानी ट्रैफिक पुलिस क्या करती है, रोड पर, यानी ट्रैफिक रूल्स का फॉलो, ट्रैफिक रूल्स को फॉलो करवाती है, ठीक है। अब देखो, what will happen if there were no traffic signals और नो ट्रैफिक पुलिस। क्या होगा बच्चों अगर यदि ट्रैफिक सिग्नल नहीं होगा और ट्रैफिक पुलिस नहीं होगी तो क्या होता है आपको पता है। आप चौक वगैरह में चले जाइए बच्चों, या फिर आप देखिए यहाँ पर नाका बाईपास पे बहुत ज़्यादा ट्रैफिक सिग्नल हो जाता है, तो वहाँ ट्रैफिक पुलिस क्या करती है, रोड को क्रॉस कराती है। अगर ये सारी वर्क वो नहीं कराएगी तो क्या होगा, बहुत सारे प्रॉब्लम्स हो जाएंगे, बहुत सारे एक्सीडेंट्स वगैरह हो जाएंगे, ठीक है। अब देखिए बच्चों, पार्ट ऑफ व्हीकल्स। अब व्हीकल हैज़ मैनी पार्ट्स, यानी व्हीकल के डिफरेंट टाइप्स के पार्ट्स होते हैं। Many vehicles have two और मोर व्हील्स, यानी बहुत से, कुछ, बहुत से, यानी कुछ व्हीकल ऐसे होते हैं जिनके पास ओनली टू व्हील्स होते हैं, लेकिन कुछ व्हीकल ऐसे होते हैं जिनके पास टू से अधिक व्हील्स होते हैं। पहिए, व्हील मीन्स क्या होता है, पहिया। They have seats for us to sit on, उसमें सीट्स होती हैं बैठने के लिए। Vehicles like cars and buses have windows and doors. Vehicles में क्या होते हैं, कार लाइक जैसे बस, कार में क्या होते हैं, विंडो होते हैं, डोर होते हैं। Aeroplane also have wings. Aeroplane क्या करते हैं, यानी विंग्स होते हैं, ठीक है, एरोप्लेन के पास विंग्स होते हैं। The most important part of a vehicle its engine. और व्हीकल का जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट होता है वो क्या कहलाता है? इंजन कहलाता है। The engine makes the vehicle move from one place to another. और इंजन की हेल्प से व्हीकल क्या करता है? एक स्थान से दूसरे स्थान पर मूव करता है, ठीक है। Can you name the parts of the vehicle shown on page number 81 and page number eight to eighty two, ठीक है। आपको क्या करना है, यानी बच्चों आपको, अ, व्हीकल के पार्ट्स पेज नंबर 81 और 82 पर शो करना है, ठीक है। अब देखिए क्या है, vehicle like bicycle, tonga and bullocks car do not have engine. अब देखिए बच्चों आपको नॉइज एंड स्मोक, ठीक है, नॉइज और स्मोक यानी vehicles are very useful to us, however they also give out smoke. यानी ये व्हीकल हमारे लिए क्या होते हैं, बहुत यूज़फुल होते हैं क्योंकि ये हमें स्मोक नहीं देते हैं। This smoke makes the air dirty. और स्मोक क्या करती है, एयर को डर्टी बनाती है, यानी प्रदूषण फैलाती है, ठीक है। और जब इसमें स्मोक नहीं होगा तो ये इसमें क्या होगा, पॉल्यूशन नहीं होगा। Some vehicles like car, buses, trucks and aeroplanes also make a lot of noise. और ये सारे व्हीकल्स क्या होते हैं बच्चों, इन सारे व्हीकल्स में बहुत ज़्यादा नॉइज़ होता है, लेकिन इनमें नॉइज़ नहीं होते हैं, ठीक है। We should travel in bus, cycle and cycle rickshaw instead of our own cars. It is better to use the school bus to go to school instead for own cars. We should try to walk to places that are close by. देखिए बच्चों, हमें बस के बजाय बस और रिक्शा वगैरह के बज-, यानी बस के बजाय हमें किसका यूज़ करना चाहिए, साइकिल का यूज़ करना चाहिए। ये हमारे यानी हमें स्कूल जाने के लिए, अ, किसका यूज़ करना चाहिए, साइकिल वगैरह का यूज़ करना चाहिए। अगर हमारा घर बहुत क्लोज़ है तो हमें कैसे जाना चाहिए, तो बच्चों हमें पैदल जाना चाहिए, ठीक है। How to travel to places in your neighbourhood. आप, अ, यानी एक स्थान से दूसरे, यानी बच्चों आप अपने नेबरहुड में जाने के लिए किस ट्रैवल का यूज़ करते हैं, तो आप अपने पड़ोसी में जाते हैं तो किस ट्रैवल का यूज़ करते हैं, पैदल जाते हैं, ठीक है। यानी अगर थोड़ा दूर होता है तो आप साइकिल से जाते हैं। अब देखिए, we use different means of transport to travel from one place to another. आप, अ, यानी एक स्थान से दूसरे स्थान जाने के लिए डिफरेंट तरीके के ट्रांसपोर्ट का यूज़ करते हो। We use different vehicles to travel land, air and water. और डिफरेंट तरीके के व्हीकल ट्रैवल करते हैं लैंड पर, एयर पर और वाटर, यानी एयर में, लैंड में और वाटर में, ठीक है। Vehicles have different parts such as wheel, seats and engines. Vehicle के डिफरेंट पार्ट होते हैं, व्हील, इंजन, सीट।
Vehicle such as car, bus and trucks give out smoke and make a lot of noise. यानी कार, बस, ट्रक ये सारे व्हीकल ऐसे होते हैं जिनमें बहुत सारे स्मोक और नॉइज़ होते हैं। ठीक है, अब देखिए बच्चों ट्रैवल, ट्रैवल मीन्स क्या होता है, यानी ट्रैवल मीन्स यात्रा करने वाला, ठीक है, यानी यात्रा, ठीक है। Means of transport, means of transport क्या होता है, यानी यानी क्या होता है मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट, अभी तक आप समझे बच्चों? देखिए क्या होता है, यानी वो वेज जिस पर हम लोग क्या करते हैं, ट्रैवल करते हैं, वही क्या कहलाता है, मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट कहलाता है। व्हीकल मीन्स वाहन, इंजन मीन्स यानी ऐसी मशीन जो क्या करती हो, मूव करती हो। ठीक है, अब देखिए ट्रू और false, we use different means of transport for travel, true. ठीक है, हम लोग क्या करते हैं, डिफरेंट तरीके के व्हीकल का यूज़ करते हैं, ट्रांस यानी डिफरेंट तरीके के यानी ट्रांसपोर्ट पर हम लोग ट्रैवल करते हैं, डिफरेंट ट्रैवल का यूज़ करते हैं ट्रांसपोर्ट पर। अब देखिए a train is vehicle that move on land, तो ट्रू, ट्रेन कहाँ पर लैंड करती है, लैंड में। ठीक है, a ship is vehicle that moves on water, true. Bicycle have large engine, false. Cars do not give out smoke, false, क्योंकि स्मोक देती है। Where do vehicle move, vehicle कहाँ मूव करती है, यानी बहुत से व्हीकल होते हैं, एयर में भी मूव करते हैं, वाटर में भी मूव करते हैं और लैंड में भी मूव करते हैं। स्पेशली इसमें किसी व्हीकल का नेम नहीं दिया गया, इसलिए किस पर होगा, all of these. Which of these is means of land transport, तो ये क्या है, ट्रेन जो है वो लैंड ट्रांसपोर्ट है। Which of these travels in the air, ठीक है, ट्रेन, ट्रैम, एरोप्लेन, तो ये क्या है, एरोप्लेन। ठीक है, अब देखिए which of these help a vehicle to move, तो किसकी हेल्प से मूव करती है, इंजन की हेल्प से। Which of these does not give out smoke, कौन सा इसमें स्मोक नहीं देता है, बाइस्किल नहीं देता है। कि बाइस्किल आप चलाते हो, साइकिल चलाते हो तो स्मोक देता है, धुआँ देता है, नो। अब देखिए बच्चों वाटर मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट, तो आपको ये आंसर कहाँ मिलेगा, आपको ये आंसर है बच्चों देखिए आपके फर्स्ट पेज पर, your parents may go to office in a bus, a car और local train, this is called, they this is called means of transport. ठीक है, name any two vehicles that move on land, तो कार एंड ट्रेन जो क्या करते हैं, मूव करते हैं, ठीक है, लैंड में। Name any two vehicles that move on water, boat and ship. Okay, तो बच्चों if you do not understand any topic, explanation of any line, you can ask me. Okay class, आपको अगर कोई चीज़ नहीं समझ में आया तो you can ask me. तो बच्चों आपको अपना सारा वर्क अपने वीडियो से देखकर करना है। Write all work in your fair copy through the video and draw the figure of some vehicles. ठीक है, some vehicle that use we use on water, यानी टू व्हीकल्स का आपको फिगर ड्रॉ करना है जो वाटर में ठीक है, यानी वाटर में उनका यूज़ होता है। और अब देखिए एयर में तो आपको क्या rocket, air, aeroplane and hot air balloon, अब थ्री दिए हैं तो आप दोनों में से कुछ भी बना सकते हैं, यानी थ्री में से कुछ भी बना सकते हैं। और यहाँ पे सिक्स दिए हैं तो इसमें से भी जो लैंड में मूव करते हैं इसमें से भी आपको टू बनाने हैं, तो आप कुछ भी बना सकते हैं। ठीक है, ओके। तो बच्चों आपको समझ में आ गया। Okay, thank you class. My code is M P S E V S one hundred thirty six. Thank you.